दोस्तों चलते चलते GURU GYAN चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि हिंदी में कितने महीने होते हैं। आज के भाग दौड़ की दुनिया में हम जनवरी, फरवरी, मार्च याद रख रहे हैं, लेकिन हमारे बच्चे, आगे वाली पीढ़ी ये भूलते जा रही है कि भारतवर्ष की संस्कृति हिंदी महीने से होती है। हिंदी में कितने महीने होते हैं, हमारा संसद हो या फाइनेंशियल बजट हो, ये सब क्या है, मार्च से शुरू होता है। मार्च में हमारा जो हिंदी महीने का पहला महीना होता है, न्यू ईयर होता है, इसके कारण मार्च से शुरू होता है। तो अभी देखिए हिंदी में कितने महीने होते हैं, तो हिंदी में बारह महीने होते हैं। तो बारह महीनों के नाम सबको याद नहीं होगा, आप बच्चों से पूछ लीजिए, बड़ों से पूछ लीजिए, सब भूल जाते हैं। तो इसको हम अपडेट कर रहे हैं। देखिए हिंदी में पहला महीना चैत्र होता है, दूसरा महीना बैसाख होता है, तीसरा महीना ज्येष्ठ होता है, चौथा महीना आषाढ़ होता है, पांचवा महीना श्रावण होता है, छठा महीना भाद्रपद होता है, सातवां महीना अश्विन होता है, आठवां महीना कार्तिक होता है, नौवां महीना मार्गशीर्ष या अगहन बोलते हैं, दसवां महीना पौष होता है, ग्यारहवां महीना माघ होता है और बारहवां महीना फाल्गुन होता है। ये दोस्तों याद रखिए कि हर महीने में, हर महीने में दो पक्ष होते हैं, एक शुक्ल पक्ष होता है और एक कृष्ण पक्ष होता है। एक कृष्ण पक्ष होता है, एक शुक्ल पक्ष होता है। दोनों पंद्रह पंद्रह दिन का होता है। हर महीने में एक, एक अमावस आती है और एक पूर्णिमा आता है। तो दोस्तों इस चीज़ को याद रखना बहुत ज़रूरी है। हमारी संस्कृति और विरासत यही है, इसे याद रखना होगा, नहीं तो धीरे-धीरे हम इसे विलुप्त होते जाएगी। हम जबकि अभी भी हमारी परंपराएं, बच्चों का जन्म से लेकर के सब कुछ इसी के अनुसार चल रहा है। हम अंग्रेजी की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारा उसमें भविष्य नहीं है, हमारा भविष्य इसी में है। कृपया इसे याद रखें। आगे हम बताएंगे नक्षत्रों के बारे में कि साल में कितने नक्षत्र होते हैं और उस किस नक्षत्र में क्या-क्या होता है उसके बारे में बताएंगे। यहीं पर वीडियो समाप्त कर रहे हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और अगर इसमें कुछ सवाल है आपका तो, अ, कमेंट बॉक्स में लिखिए। जय हिंद।